देखिए, पार्टी का तो ना मैं अधिकृत अध्यक्ष हूँ, ना मैं सी एल पी लीडर हूँ, ना पार्टी का प्रभारी हूँ। प्रभारी जी आए हुए हैं, अध्यक्ष जी मौजूद हैं, सी एल पी साहब मौजूद हैं। You ask that question only those person who are the अधिकृत, इंग्लिश में क्या बोलते हैं अधिकृत? Authorise person.
अच्छा,
ना एलिजिबल ना ऑथराइज।
अच्छा, एक चीज बताइए ना, आप क्रॉस वोट किए थे कि नहीं, पहला सवाल। और दूसरा कि अगर आपको कहा जाए कि आइडेंटिफाई those nine person, तो कैसे आप उनको निकालिएगा?
Why I identify? I am not any agency. हम क्यों, हम अधिकृत हैं क्या कि कोई हम दरोगा हैं, इंस्पेक्टर हैं कि हम क्या हैं जो हमको ये करेंगे?
कांग्रेस में सब कुछ ठीक चल रहा है, आपको लग रहा है?
हाँ, विविधता में एकता है।
और माननीय प्रभारी जी आए हैं और एक एक करके सभी विधायक मंत्री से वो मिल रहे हैं, बात कर रहे हैं। फिर विधायकों को मीटिंग होगी।
सर, क्रॉस वोटिंग
कुछ विधायक स्वीकारा सर कि मैंने किया किया है।
ये तो अब, अब मेरे सामने तो बात नहीं हो रही, वो तो प्रभारी जी बताएंगे।
फिर भी आप विधायक नेता हैं, कुछ तो आइडिया होगा आपको क्रॉस वोटिंग को लेकर।
अविनाश पांडे ने कहा है कि आपसे रिपोर्ट मांगेंगे क्रॉस वोटिंग क्यों हुई है, तो
जब रिपोर्ट देंगे तब बताएंगे। रिपोर्ट देकर आपको रिपोर्ट जब देंगे तब आपको बता देंगे।
नेता है, सर सर चूंकि जिम्मेवारी जवाबदेही आप ही की है, विधायक दल के नेता हैं, विधायकों को एकजुट रखना या फिर सबके लीडर आप ही हैं।
हाँ, तो हम रिपोर्ट दे रहे हैं और ये जो रिपोर्ट जो है कि सार्वजनिक थोड़ी करने का है, हमारा पार्टी का अंदरूनी मैटर है, हम क्यों आपके सामने बोले?
लेकिन पता कैसे
चलेगा कि विधायक लोग नाखुश चल रहे हैं?
ये सब
का विषय एक अलग विषय होता है, पार्टी का विषय एक अलग विषय होता है। इस मुद्दा पे विपक्ष में घेरना और विधानसभा में हंगामा, ये एक अलग विषय है। मैं समझता हूँ जो ये करेंगे वो बेवकूफ होंगे।
लेकिन
कांग्रेस पार्टी को चिंता करनी चाहिए कि हमारे जो विधायकों ने वोट दिया वो क्यों दिया। ये सरकार का विषय नहीं है कि जो हम लोग इसको मीडिया फोरम में जाके सरकार की तरफ से एक प्रोटोकॉल के तहत मीडिया को अवगत कराएं। हाँ, निश्चित तौर पर पार्टी अगर कराती है तो ये पार्टी की प्रवक्ता तय करेंगे, ये पार्टी के अध्यक्ष और पार्टी के प्रभारी तय करेंगे।
देखिए, वन टू वन में यही बात हो रही है, पूछा जा रहा है आपको, एक ये नॉर्मल डायलॉग है, इसमें कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है। आपको डायलॉग स्टार्ट किया जा रहा है ये पूछ बोलते हुए कि आप आ, कैसे चीज़ों को देख रहे हैं, क्या पार्टी का सिचुएशन है स्टेट में, किस तरह से हम लोग पार्टी को स्ट्रेंथन कर सकते हैं, अगर कुछ आपको निराशा है तो उस किस बात से आपको निराशा है, अगर कुछ पार्टी के स्ट्रेंथ्स है तो वो क्या है, उसमें हम कैसे और का, ज़्यादा काम कर सकते हैं। ये सब अभी स्टेट लेवल में और नेशनल लेवल में भी ज़रूरत है, यही सब चीज़ों का डिस्कशन
को लेकर क्या पूछ रहे हैं प्रभारी जी?
क्रॉस वोटिंग हुई है, ये ट्रांसपेरेंट है, सभी को मालूम है। जानने की कोशिश की जा रही है कि क्यों हुआ है क्रॉस वोटिंग और किन्होंने किया है।
आपको क्या लगता है क्यों हुआ होगा क्रॉस वोटिंग?
ऑनेस्टली मैंने तो पार्टी के अनुसार वोटिंग किया है, किसने किया है मुझे इसका भी मालूम नहीं है अभी तक। शायद ये वन ऑन वन होने के बाद शायद एक ग्रुप मीटिंग होगा, उसमें बताया जाएगा कि किन्होंने क्रॉस वोटिंग किया है और क्यों किया है।
लेकिन पार्टी को पार्टी कमजोर हो रही है इस नाते जो क्रॉस वोटिंग।
पॉलिटिक्स में कुछ तो कभी भी हो सकता है, उस पर टिप्पणी क्या करूं मैं। मगर जहां तक पार्टी को वीक होने की बात है, अगर जब पार्टी वीक हो रही थी तो इस क्रॉस वोटिंग को तुरंत मद्देनज़र रखते हुए प्रभारी जी यहाँ पे आए हैं और इसको एकदम टॉप लेवल में इनको सॉल्व करने का कोशिश करें, तो मुझे लगता है ये वीकनेस नहीं है, ये एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है।
शिल्पी जी, कल से विधानसभा का सत्र।